प्रदान मंत्री बोरी जॉन्सन और उनके डेलिगेशन का भारत में हारदिक स्वागत करता हूं प्रदान मंत्री की रूप में भले ही है उनकी पहली भारती आत्रा है लेकिन एक पुराने मित्र के रूप में वे भारत को बहुत अच्छे से जानते हैं समझते हैं पिछले कई वर्षों से भारत और यूके के सबंधों को मजबुत करने में प्रदान मंत्री जॉन्सन की बहुत महत्पपुन भूमी का रही है इस समय जब भारत अपनी आजादी का अमरित महोत्सों मना रहा है प्रदान मत्री बहुत जॉन्सन का यहां आना अपने आप में एक एतिहासिक पल है और कल तो पूरे भारत ने देखा है कि आपने अपनी भारत यात्रा का सुभारम सावनमती आश्रम में महत्मा गांदी को स्रद्धा सुमन अर्पित करके किया फ्रेंड पिछले साल हमने दोनों देशों के बीच comprehensive strategic partnership की स्थापना की थी और इस दसक में अपने समंदों को दिशार देने के लिए हमने एक महत्मा कांक्षी roadmap 2030 भी launch किया था आज की हमारी बात्चित में हमने इस roadmap में हुई प्रगती को review भी किया और आगा में समय के लिए कुछ लक्ष भी तैय किये free trade agreement की विशे पर दोनों देशों की teams काम कर रही है बात्चित में अच्छी प्रगती हो रही है और हमने इस साल के अंत तक FTA के समापन की दिशा में पूरा प्रयास करने का निर्णे लिया है पिछले कुछ महनों में भारत ने UAE और Australia के साथ free trade agreement का समापन किया है उसी गती उसी commitment के साथ हम UK के साथ भी FTA पर आगे बढ़ना चाहेंगे हमने रक्षा खेत्र में सहयोग बढ़ाने पर भी सहमती व्यक्ति की है रक्षा खेत्र में manufacturing, technology, design और development सभी खेत्रों में UK द्वारा आत्म निर्भर भारत के समर्थन का हम स्वागत करते हैं Friends, भारत में चल रहे व्यापक reforms, हमारे infrastructure modernization plan और national infrastructure pipeline के बारे में भी हमने चर्चा की हम UK की कंपनियों द्वारा भारत में बढ़ते निवेस का स्वागत करते हैं और इसका एक उत्तम उधारण हमें कल गुजरात में हालोईल में देखने को मिला UK में रहने वाले 1.6 मिलियन भारत की मुल्के लोग समाज और अर्थ विवस्ता के हर शेत्र में सकारात्मक योगदान कर रहे हैं हमें उनकी उपलब्धियों पर गर्व है और इस जिवन्त सेत्व को हम और मजबूत करना चाहते हैं इस दिशा में प्रधानमत्री जॉन्सन ने नीजी रूप से बहुत योगदान किया है इसके लिए मैं उनका अभिनंदन करता हूँ फ्रेंड्स हमने ग्लास्गो में आयोजीत कॉप 26 में लिए गये संकलपों को पूर्ण करने के लिए अपनी प्रतिवधता जताई आज हमने अपने क्लाइबेट और एनर्जी पार्टर्शिप को और अधिक गहन करने का निर्णे लिया हम यूके को भारत के नेशनल हाइडरोजन मीशन में सामिल होने के लिए आमंत्रित करते हैं और हमारे बीच स्ट्रेटेजिक टेक डायलोग की स्थापना का मैं रदे से स्वागत करता हूँ फ्रेंड्स आज हमारे बीच ग्लोबल इनोवेशन पार्टर्शिप के इंप्लिमेंटेशन एर्रेंजमेंट्स का समापन एक बहुत महत्पुन पहल साबित होगी यह अन्य देशों के साथ हमारी विकास साजयदारी को और मजबूती प्रदान करेगा इसके तहट तीसरे देशों में मेड इन इन्डिया इनोवेशन के ट्रांसफर और स्केलिंग अपके लिए भारत और यूके हंड्रेड मिलियन डॉलर तक को फाइनास करेंगे इनसे सस्टेनेबल डेवलप्मेंट गोल्स की प्राप्ति में और क्लाइमेट चेंज से निपटने के प्रयासों में भी बदद मिलेगी यह हमारे स्टार्ट अप्स और MSME सेक्टर के नए मार्केट तलाखने और अपने इनोवेशन को ग्लोबल करने में बहुत उप्योगी सिद्ध होगा फ्रेंट हमने खेत्रिय और वेश्विक स्थर पर हो रहे अनेक डेवलप्मेंट पर भी चर्चा की एक फ्री ओपन इंक्लूजीव एंड रूल बेज ओर्डर पर आधारित इंडो पसिपिक खेत्र बनाय रखने पर हमने जोड दिया इंडो फसिपिक ओशन इनिशेटिव से जुड़ने के यूके के निरने का भारत स्वागत करता है हमने यूकरेन में तुरंत युद्ध विराम और समस्या के समाधान के लिए डायलोग और डिप्लोमसी पर बल दिया हमने सभी देशों की खेत्री अखनता और संप्रभूता के सम्मान का महत्वभी दोहराया हमने एक पीसफुल, स्टेबल और स्टिक और अफगानिस्तान और एक इंक्लूजीव और रिप्रेजेंटेटिव गवर्मेंट के लिए अपना समर्थन दोहराया यह आवशक है कि अफगान भूमी का प्रयोग अन्य देशों में आतंगवाद फैनाने के लिए नहीं होना चाहिए एक्सलेंसी आपने हमेशा भारत और यूके के समंदों को मजबूत करने के लिए विशेश प्रयास किया है इसके लिए हम आपका अभिनंदन करते हैं एक बार फिर आपका और आपके प्रतिनिजी बंडल का भारत में हारदिक स्वागत है बहुत बहुत धन्यवाद लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीम खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइप को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन आने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत देए